हेलो फ्रेंड्स, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज पैंतीस वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल इस प्रकार है, ये इन्होंने अपने प्रारंभिक समय में बहुत से कष्ट को झेला है। तो मतलब ऐसा नहीं घर से ख़राब है, मतलब कुछ इनकी लाइफ में कोई सक्सेस नहीं देखने को मिला है, पैसे कमाए खर्च हो गए, इस टाइप की ज़िंदगी रही है और कष्ट भी हुआ है। तो उसकी क्या वजह थी? दूसरी, आगे क्या ऐसे ही चलता रहेगा और आगे क्या ये अपना खुद का व्यापार करना चाहें, जैसे रियल एस्टेट का काम करना चाहें और एक्सपोर्ट इंपोर्ट का कार्य करना चाहें, तो वो इनके लिए कैसा रहेगा और आगे धन की स्थिति कैसी है, पारिवारिक सुख, वैवाहिक सुख के विषय में इनको जानना है। तो निश्चिंत रहें, आपके सारे विषयों पे आपको उत्तर मिलेगा। तो हाँ, ये थोड़ी पिक मुझे क्लियर कम लग रही है तो मैं इस पिक को हटा के आपको दूसरा पिक दिखाता हूँ। ये देखो, ये इनकी हथेली है। तो मैं इस हथेली से एक चीज़ तो कह ही पा रहा हूँ कि जी हाँ, इनका जो एक मुझसे क्वेश्चन था कि वो चीज़ें एकदम स्पष्ट थी और मुझे छत्तीसवें वर्ष तक तो प्रॉब्लम स्पष्ट रूप से दिख रही थी, कन्फर्म वाली बात है। अब वो प्रॉब्लम मैंने कैसे देखी, तो आप देखो इनकी छत्तीस की एज कहाँ पे आ रही है, इनकी छत्तीस की एज आ रही है यहाँ पर, यहाँ पर, ये सेम देख लो, ये वाली एक राहु लाइन का कट है तो पैंतीस छत्तीस में। इसके पहले की ज़िंदगी इनकी कैसे रही मैं दिखाता हूँ, इनकी बातें कैसे सच थी। तो सारे राहु लाइन का कट था इनके हथेली पर और कन्फर्म छत्तीस वर्ष तक तो था ही। तो क्या है ना, प्रोग्रेस लाइन भी थी, तो उसका मतलब क्या होता है ना कि इंसान के जीवन में तरक्की आएगी तो नाकामयाबी भी होगी। इंसान अपने आप से खुश नहीं रह पाएगा, क्योंकि अगर आपने दस रुपये कमाए, मान लो आपने लाख रुपए कमाए, तो वो लाख रुपए आपके खर्च ही हो गए, आप कर्ज में ही चली गई, तो फिर उस लाख रुपए का क्या बेनिफिट हुआ? आप कितना भी कमा रहे हो, तो प्रोग्रेस लाइन तो आपको पैसा दे रहा है, लेकिन उस टाइप के खर्च भी तो दे रहा है ना, जो राहु लाइन है, जो कि कंप्लीट बेसिस पर है। तो ये इनकी बातें सच थी। अब मैं बताता हूँ कि आप निश्चिंत रहो, छत्तीसवें वर्ष के बाद तो कमाल ही होगी आपके जीवन में। आपके सैंतीसवें वर्ष, अड़तीसवें वर्ष से एक बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन है। छत्तीसवें वर्ष यहाँ तक है और अड़तीसवें से एक बहुत बड़ी प्रोग्रेस लाइन है। उसके बाद कंटिन्यू बेसिस पे प्रोग्रेस लाइन है, कंटिन्यू, और कुछ ट्रायंगल्स वगैरह भी तो घर मकान भी बना पाओगी। तो मतलब आपके भगवान ने जो आपको स्ट्रगल दिया अर्लियर एज में, वो सीधा सीधा खत्म होते हुए नजर आ रहा है और आपका अपना कुछ इन्वेस्टमेंट भी होगा और आपके जीवन में उसके रिगार्डिंग फल भी आएंगे। दो तरह से मैं प्रूव करता हूँ। पहले तो आपने प्रोग्रेस लाइन देख ली, दूसरी देखो तो इनके छत्तीस सैंतीसवें वर्ष अड़तीसवें मूलता ये है, अड़तीसवें वर्ष से भाग्य रेखा कितनी स्ट्रांग है, दो दो इवेंट बन के चलिए, प्रॉपर्टी का योग और दो तीन बड़े बड़े योग बन रहे, जीवन का लास्ट पीरियड तक बढ़िया है। तो बस आपके जो भी दुखों का दिन था वो ख़त्म हो रहा है, बस कुछ साल और बचे हैं, एक दो साल। और ये इसके बाद क्या है ना, आपने मान लो आपने एक साल में दस लाख रुपए कमा दिए, तो वो एक दिन में तो आपके पास नहीं आएंगे ना। तो क्या है ना, चीज़ें एकदम स्मूथ होते हुए नजर आ रही है। उसके बाद फिर अड़तीस में से आपके लाइफ में प्रगति दिख रही है, अड़तीस में उनचालीस में से, और बहुत बड़ी प्रगति है। लिख लो डेट, होगा, तय वाली बातें होगा।
तो ये इनका एक सवाल था। दूसरा सवाल था एक्सपोर्ट इंपोर्ट का, तो उसके लिए चंद्र की स्थिति को देखना अति आवश्यक है। तो मेरे हिसाब से आपकी चंद्रमा प्रबलतम अवस्था में है आपकी हथेली पर, और दूसरा आपके शुक्र, ये भी कहीं ना कहीं मायने रखता है। तीसरा आपके बृहस्पति, तो ये और तो चौथा आपके बुध फिंगर जो मैं देख पा रहा हूँ। तो ये सारे अच्छे अवस्था हैं। और आपका पांचवा आपका समय, वो समय आपके जीवन में कैसा है कि क्या वो समय आपके लिए फायदेमंद रहेगा, क्या उस समय में आप इन्वेस्ट करोगे तो आगे बढ़ पाओगी। तो जी हाँ, ये उत्तर मिलते हुए नजर आ रहा है, आप कर पाओगी और आपको इन्वेस्ट करना उचित रहेगा। और दूसरा मैरिड लाइफ को लेकर, जब शुक्र में प्रधानता रहे तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत होती नहीं है। अब आपके हस्बैंड का हथेली पर कुछ बहुत डिस्ट्रैक्शन का योग बन पाए तो उसकी चर्चा मैं करूंगा नहीं, लेकिन मेरे हिसाब से आपकी हथेली के माध्यम से मैं उस शादी विवाह की जिंदगी में तकलीफ नहीं देख रहा हूं। मूलतः इनका दो तीन क्वेश्चन यही था कि आगे धन संपत्ति और लाइफ, तो लाइफ आपकी बहुत उम्दा है, छत्तीसवें वर्ष के बाद प्रगति है, ये सारी रेखाएं स्पष्ट हैं। एक तरह से मैं और क्लियर कर देता हूँ, चीज़ों को एकदम स्पष्ट दिखा देता हूँ। ये देखो इसकी इनकी ही हथेली है, देखो क्या कंप्लीट बेसिस पे प्रोग्रेस लाइन नहीं है, hundred two percent complete basis पर है और भाग्य रेखा की प्रबलतम अवस्था है। और ये सारी चीज़ें इंडिकेट कर रही हैं कि आपको फायदा होगा आने वाले समय में, ये एकदम श्योरिटी के साथ आ रही है बातें, तो निश्चिंत रहे। और अर्लियर इन्होंने जो कष्ट देखा था वो भी मैंने इस वीडियो इस हथेली के माध्यम से दिखाया। तो ये था इनका कुछ प्रश्न और मेरा कुछ जवाब। अब मैं इनके पाम का एनालिसिस करूंगा, वहाँ से सारी बातें क्लियर होंगी। जो इन्होंने नहीं पूछा है उस विषय पर मैं पूर्णतः चर्चा करूंगा। तो निश्चिंत रहे, वीडियो को पूरा देखना पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना। तो सर्वप्रथम इनके अब थंब की तरफ चलूंगा मैं। तो थंब अगर मैं इनकी देखूँ तो ये थंब तो है बढ़िया, ये थंब तो स्ट्रांग, ये स्ट्रांग थंब है और इस पर बन रहा बड़ा सा ये आकृति जो कि इनके सपोर्ट को इंडिकेट करा, जीवन में सपोर्ट मिल जाना है। और अगर खड़ी लाइन हो ना, बड़ा हो जाए तो इंसान सेल्फ मेड भी होता है, कभी-कभी सपोर्ट मिलता है लेकिन इंसान को अपना काम खुद से करना पड़ता है। दूसरे डिजायर्स की लाइन है बहुत प्रबलतम इनकी हथेली पर है, इसमें तो कहीं कोई संदेह वाली बात ही नहीं है। तीसरा मैं समझदारी को देखूँ ना तो ये तो बहुत कमाल की है, व्यक्ति बहुत समझदार होता है, इंसान बहुत समझदार होता है। अगर आपके जीवन में कोई तकलीफ आया तो ये आपकी गलती से नहीं था, आपका समय खराब था, बात बाकी मेरे हिसाब से कोई दिक्कत थी नहीं। बृहस्पति फिंगर बड़ी है तो लीडरशिप क्वालिटी ऐसा लोग कर पाते हैं। दूसरी क्या है, इनकी सन फिंगर भी अच्छी खासी लेंथ में है, स्ट्रेंथ में है, तो इंसान हिम्मती होता है, घबराता नहीं है। जब आपकी समझदारी के लूप अच्छी हो, आपकी फिंगर लंबी हो जाए ना, तो व्यक्ति को बहुत कम केसेस में घबराते देखा गया, बहुत कम केसेस में। दूसरी मैं देखूँ तो सन और इनकी सैटर्न के अटैचमेंट है, वो आपकी कैलकुलेटिव पर्सनैलिटी को इंडिकेट कर रही है। कैलकुलेशंस के तहत चलोगी, चीज़ों को एकदम स्मूथली ले जाओगी। लेकिन क्या है ना, कभी कभार आपके जीवन में जो घटनाएं घटती है ना, वो आपके हाथ में नहीं होती, वो किसी और के हाथ में होती है, जिसको जो आपको चला रहा होता है। दूसरी आपकी बुध फिंगर लंबी और बिजनेस प्रोस्पेक्टस से अगर मैं इनकी बुध फिंगर को देखूँ तो ये बहुत ही उम्दा मुझे दिख रही है। तो इसके रिगार्डिंग क्या है ना, आप व्यापार कर सकते हो, व्यापार में अच्छी खासी धन लाभ की स्थिति आपके हथेली से मैं देख पा रहा हूँ, निश्चिंत रहे। और बुध फिंगर की बड़ी लेंथ क्या दिखा रही है, आपकी कम्युनिकेशन स्किल को, जो कि बड़ी उम्दा होगी, बहुत बेहतरीन होगी और ये आपको हंड्रेड टू परसेंट आगे बढ़ाएगी आपके जीवन में। आपकी बुद्धि, विवेक और आपकी बोलचाल, आप जैसे इंसान से बात करोगी।
तो ये था इनके फिंगर का कुछ एनालिजमेंट। और दूसरा मैं आप दिखाऊं इनके हथेली पर, तो अब मैं दूसरा पिक ले आता हूँ क्योंकि वहाँ पर से सारी स्थितियाँ बहुत क्लियर रूप से क्लियर हुई हैं। तो सर्वप्रथम देखिए बृहस्पति पर, तो आपकी माइंड रेखा हार्ट, आपकी माइंड रेखा और मस्तिष्क रेखा अलग ज़्यादा डिस्टेंस में हो जाए ना, इंडिपेंडेंट हो, अपने डिसीजन इंसान खुद लेता है, चाहे वो सही हो या गलत। अब सही गलत का निर्णय कैसे लिया जाएगा, आपकी बुद्धि को देखकर। तो मूलतः इनके डिसीजन सही ही होते होंगे, लेकिन गलत इसलिए हो जाते होंगे कि समय भी तो एक बहुत बड़ा चीज़ है ना, जो इंसान भूल जाता है, वो याद रखना ज़रूरी है। अल्लाह मेहरबान तो गधा पहलवान, एक बहुत बड़ी कहावत है और ये सही है। तो समझदार इंसान भी कभी-कभी गलती कर देते हैं, लेकिन जब उनका समय ख़राब रहता है, लेकिन कभी-कभी कोई ऐसा भी आगे बढ़ जाता है जो डिज़र्व नहीं करता है। तो सब समय है, इस पे आपका कोई बस नहीं है। और इस ये लाइन रहने के बाद 25 से 33 वर्षों के बीच की ज़िंदगी में तकलीफ दिखती है। कन्फर्म वाली बात है, लिखवा के रख लो, देख लो अपनी हथेली, समझ में आ जाएंगी चीज़ें। हाँ, अगर आपकी भाग्य रेखा बहुत साथ हो जाए और हथेली एकदम से माइंड ब्लोइंग बन जाए तो अलग बात है, लेकिन दिक्कतें आती हैं। फिर देखो इनके हथेली पर इनके बृहस्पति, तो इनके बृहस्पति क्या इंडिकेट करे है, तो इनकी बृहस्पति उत्तम अवस्था में, तो क्या है, लेकिन फिर भी ससुराल पक्ष से कोई ना कोई रिलेटिव से प्रॉब्लम इंडिकेट करे, कुछ लाइनें यहाँ से बन रही हैं, लेकिन एक प्रॉपर स्क्वायर नजर बनता हुआ समझ में आ रहा है हमें। तो छत्तीस वर्षों से ऐसे भी ज़िंदगी ठीक होते हुए नजर आ रही है। फिर यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती और कुछ ये वाली लाइनें आपकी धार्मिक आस्था को रिप्रेजेंट करती है बहुत अच्छे अमाउंट में। और कुछ भाग्य रेखा लास्ट पीरियड में जो कि बड़ी उम्दा है, बड़ी सुई की तरह पतली है, तो भाग्य रेखा का तो बहुत उम्दा फल आने वाला है आपके जीवन पे। और यहाँ से भारत मेहनत का फल मिल जाना है इनको सेवेंटी परसेंट के अराउंड। और लाइन ऑफ एजुकेशन, तो आपकी बेसिक नॉलेज को ये चीख चीख के इंडिकेट करे कि ज़रूरत से ज़्यादा है, चीज़ों को बहुत समझती हो, एक फिशनुमा आकृति बनते हुए नजर आ रहा है। तो अगर आपकी लाइफ लाइन पे प्रोग्रेस लाइन है वो कंटिन्यू बेसिस पे चली है, भाग्य रेखा में प्रबलतम अवस्था है, ग्रहों में स्ट्रेंथ है, तो क्या ये फिश बनना तो लाजमी है ना? ये आपको नेम फेम कैसे देगा? कोई एक्स्ट्रा इंडिकेशन तो होनी चाहिए ना। मेरी बातों को साबित करने के लिए भी तो एक इंडिकेशन होनी चाहिए ना। जो मैं बोल रहा हूँ उसको मैं साबित भी करता हूँ, तो मैं बखूबी साबित कर पा रहा हूँ इस हथेली से कि इनके जीवन में तरक्की होनी है, तय वाली बात है। फिर सन लाइन एक है तो एक, एक source of income job profession indicate करती है, एक त्रिशूल नुमा आकृति भी बन रही है, साथ साथ यहीं पर से बन रही है बड़ी सी मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग। तो इंसान प्रॉपर्टी वगैरह बना पाता है एक से ज़्यादा, तय वाली बात है। त्रिशूल आपके समाज में मान प्रतिष्ठा आपके यश को इंडिकेट करती है। शन बुध की पोर्शन अच्छी है तो बिजनेस के प्रति रुझान और अपर ग्रहों ने स्पेस लिया अच्छा, तो इंसान धन कमाता है। दूसरी हो रही इनकी खड़ी लाइन है जो कि इनकी कम्युनिकेशन स्किल को बखूबी इंडिकेट करे। इंसान कम्युनिकेशन में बहुत ज़्यादा प्रबल और अच्छा होता है। फिर ये वाली जो कुछ लाइन है ना, यहाँ से जो सूर्य की तरफ से निकल कर अगर ये मंगल क्षेत्र पर चढ़ जाए तो फिर समझ लो ये तो आपको बहुत ज़्यादा ज़मीन जायदाद दिलाएगी। यहाँ पर से भी कुछ लाइनें मुझे दिख रही हैं तो कन्फर्म वाली बातें आगे बढ़ाएगी। और ये फिश तो है, आप कन्फर्म देखो, ये नेम फेम को इंडिकेट करता है, ख्याति मिलती है इनको अंतर्राष्ट्रीय।
फिर देखो इनके तले पर मंगल तो मंगल इनके ठीक ठाक अवस्था में एनर्जी रहेगी, इंसान कितना बड़ा भी कष्ट इंसान के जीवन पे आ जाए ना, इंसान जल्दी पैनिक नहीं होता, इंसान चीज़ों को मैनेज करता है, लॉजिकल एक वर्ड में यूज़ करता है, उसका क्या मतलब होता है, इंसान बहुत लॉजिकल होता है और एनर्जी को ये सूचक है आपकी प्रतिरोधक क्षमता और आपकी लाइफ स्पैन के लिए। फिर देखो इनकी चंद्रमा चंद्रमा बेहतरीन अवस्था में साथ इनकी खड़ी लाइन, यात्राएँ रहेंगी, फौरन से धन लाभ और साथ साथ ये सब कुछ चंद्र को सपोर्ट करे तो आपकी जो अशांति है उसको कहीं ना कहीं खत्म करते हुए नजर आ रही है। शुक्र बोल्ड है तो पर्सनैलिटी वाइज तो इंसान चमकता है, साइन करने वाला पर्सनैलिटी होता है और ऐसे इंसान को सजना धजना भी पसंद होता है, साफ सुथरा रहना। दूसरी इनकी यहाँ पर से बनती हुई स्क्वायर वगैरह, तो ये क्या इंडिकेट कर रही है आपकी शुक्र से रिगार्डिंग आपके पॉजिटिव फल को, लग्जरी की प्रॉपर लाइनें हैं, पति का अच्छा साथ मिल रहा है, वैवाहिक जीवन अच्छी रहेगी आपके हथेली के माध्यम से। अब पूरी पुष्टि के लिए तो उनका भी देखना पड़ेगा ना। दूसरी चीज़ क्या आपके हथेली से मैं ठीक देख पा रहा हूँ। फिर इनके देखो तो इनकी जीवन रेखा मंगल तो कंफर्म अच्छी है, कुछ टेंशन की लाइन है जो इंसान फालतू का टेंशन लेगा उसका मैं उपाय दे दूंगा। बाद बाकी जीवन रेखा प्रबलतम अवस्था में आयु दीर्घ आयु 75 ईयर आयु में कोई दिक्कत वाली बात, बात नहीं, उससे इवन प्लस। और 36 वर्ष तक दिक्कत था, उसके बाद तो उनचालीस में से तो कमाल ही हो गया। कुछ ट्रायंगल वगैरह भी हैं जो कि 50वें वर्ष के बाद एक्टिवेट है, आपको कंफर्म इसका फायदा देते हुए नजर आएंगी, कंटिन्यू बेसिस पर है और जीवन के लास्ट पीरियड में फौरन विदेशी धरती से, फौरन की धरती से धन लाभ की स्थिति भी इंडिकेट करें आपकी हथेली से। और ये कंफर्म वाली बात है कि ये आपको होगा। और दूसरी अगर मैं देखूँ तो भाग्य रेखा, तो भाग्य रेखा बचपन से अच्छी है, तो देखो भाग्य का तो विशेष कोई दिक्कत है नहीं, आर्टिस्टिक सिंगिंग डांसिंग में इंटरेस्ट हो सकता है, ये आर्टिस्टिक क्वालिटी आ रही है। चंद्र से अगर भाग्य रेखा चल जाओ, विदेशी धरती से धन लाभ। और भाग्य रेखा तो इनकी इतनी उत्तम है ना, दो दो तीन तीन भाग्य रेखा बनी हुई है, तो देखो घर से खराब नहीं हो आप, भाग्य का दिक्कत नहीं, लेकिन आपके मूल सक्सेस के लिए, क्योंकि आप इंडिपेंडेंट हो तो आपको अपना सक्सेस चाहिए, उसके लिए आप थोड़ी परेशान हो, तो निश्चिंत रहे आपको वो मिलेगा। आगे चल के जो मैंने अर्लियर एज बताया, भाग्य रेखा कंप्लीट बेसिस पे आगे भी अच्छी है, आगे में भी कोई विशेष डिस्ट्रैक्शन है नहीं आपके हथेली पर, तो ये कंप्लीट बेसिस पर साथ देते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। और जीवन का लास्ट पीरियड भी अच्छा बीत रहा है क्योंकि आपकी प्रोग्रेस लाइन है और जीवन रेखा पर कोई राहु लाइन नहीं है। प्रोग्रेस लाइन के साथ अगर कोई राहु लाइन ना रहे तो कंफर्म समझ लो कि ऐसे लोग को उन्नति होती ही होती है। और वो वाली बात देखो तो प्रॉपर्टी की, तो ये कंफर्म है, ये आप प्रॉपर्टी बनाओगे, अच्छे अमाउंट में बनाओगे, तय वाली बात है, गारंटी है। फिर देखो आगे भी इनकी भाग्य रेखा बहुत बढ़िया चल रही है। दूसरी क्या है इनकी, देखो माइंड रेखा ये भी थोड़ी बड़ी हो गई और इंडिपेंडेंट। जब माइंड रेखा बड़ी इंडिपेंडेंट हो जाए ना, इंसान को निर्णय थोड़ा सोच समझ के लेना चाहिए। मैं बहुत बड़ी बात बता रहा हूँ, इसको आप जिन भी व्यूवर्स के हथेली पैसे कुछ स्थितियाँ बनी हुई हैं ना, इसको थोड़ा केयर कर लें आप, नहीं तो क्या है ना आपके जीवन में तकलीफ आएगा तो आप सोचोगे क्या गलतियाँ हो गई, तो वही गलती मैं आपको बता रहा हूँ, तो है तो उसको ठीक कर लें। कि और उसके बाद क्या दो दो ब्रांच है तो दिमाग की तेज़ है, बैलेंस डिस्टेंस अच्छा है, ज़्यादा रूड और ज़्यादा इमोशनल भी नहीं है, बैलेंस्ड है, व्यापार करने के लिए बनी है, सीधी सी बात है, व्यापार में अच्छा रहेगा इनके लिए। और आगे के योग तो मैं कमाल के देख रहा हूँ, सन माउंट पर कुछ कुछ योग मैं आपको दिखा रहा हूँ जो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, ट्रायंगल स्क्वायर वगैरह, ये तो कमाल की है। त्रिशूल आकृति जो कि आपके नेम फेम फिश आकृति, मतलब सक्सेस तो मिलना ही मिलना है। और आपकी छत्तीस वर्ष के बाद एक्टिवेट है, उससे पहले की भाग्य रेखा ठीक थी तो काम चल जाता होगा।
और सनलाइन डेवलपिंग स्टेज में तो नेम फेम मिलेगा इनके जीवन काल में, बुद्ध रेखा बन रही है और आगे चल के एक्सटेंड भी करेगी, तो ये बुद्ध रेखा आपको फायदा देगी। हाँ, अब इनकी हथेली है राजयोग, पाम छूगे तो बहुत गद्देदार आएगी, एकदम रेक्टेंगल पाम है, बोल बोल के कार्य करेंगे, लेकिन ये गद्देदार अवस्था जो है ना आपकी राजयोग कारक अवस्था को इंडिकेट करनी है, आपके जीवन में कोई ऐसे भी दिक्कत आनी है नहीं। हाँ, थोड़ी सी सक्सेस को लेकर प्रॉब्लम होगी, थोड़ी अपने निर्णय डिसीजंस को लेकर कुछ प्रॉब्लम आ सकती है, चूंकि आपकी समय खराब है, लेकिन जब आपका समय आएगा तो पीछे मुड़ के नहीं देखोगे आप, याद रखना। और कन्फर्म वाली बात है, बुद्ध रेखा भी डेवलप है, तो ये वाली मनी ट्रायंगल इंडिकेट करनी है तो पैसे वैसे जमा कर पाओगे, धन भंडार भी कंप्लीट बेसिस पर ये आपको फायदा देगा। और अगर मैं इस उनचालीसवें वर्ष के प्रोग्रेस लाइन दिखाऊं तो यहाँ पर से एक बनता हुआ स्टार है, तो ये राहु क्षेत्र का स्टार और प्रोग्रेस लाइन के साथ, तो उस समय कुछ आकस्मिक धन लाभ की स्थिति को इंडिकेट कर रही है। और दूसरी चीज़ क्या इंडिकेट कर रही है, आपके जीवन में उस समय आपकी लाइफ चेंजिंग कुछ घटनाएं घटेंगी, तो निश्चिंत रहे, कुछ जो दिक्कत है उसका मैं उपाय दे दूंगा। अभी माइंड रेखा आपके डिस्ट्रैक्ट है, मैं देख पा रहा हूँ कुछ काफ़ी दबाव मुझे फील हो पा रहा है, ये तकरीबन बत्तीसवें वर्ष तक रहेगी, फिर इनकी माइंड रेखा एकदम स्मूथ हो रही है कंप्लीट बेसिस पर, हार्ट लाइन अच्छी है, तो ये इनको दिल दिमाग से स्ट्रांग बना रही है। लेकिन वही साइड इफेक्ट है, तो क्या है ना कि आप थोड़ा सा मतलब निर्णय लेना सही तरीके से। और जीवन के प्रारंभिक समय में भी कुछ यात्राओं की लाइनें थी या फिर कुछ अच्छा लाइफ स्पैन रहा होगा, और कुछ आपकी लास्ट पीरियड में भी यात्राएं हैं जो दूर दूर की रहेंगी। तो ये था इनका दिल का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श करना चाहते हो तो हमारा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।